नमस्कार मित्रो जैश्टी कृष्णा, मैं राकेश श्वानियस्टो चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और आज मैं आपको एक नया चीज बताने जा रहा हूँ जो कि नॉर्मली शायद आपने बहुत कम सुनी होगी किताबों में जरूर अवश्य है जो ग्रंथ है हमारे जैसे फल दिपिगा है, ब्रैद पाराशरोरा शास्त्रा है इसमें इस चीज का बढ़न जरूर दिलता है और किसी भी कुंड़ी के प्रडेक्शन करते समय इनको देखना बहुत जरूरी होता है जैसे हमारे साथ ग्रहे हैं, सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुद, ब्रस्पत, शनी और इसी प्रकार से हमारे दो च्छाया ग्रहे हैं जिनको हम राहु केतु बोलते हैं और इसके लबाँ पांच हमारे ऐसे ग्रहे हैं जिनको हम एप्रकाशक ग्रहे कहते हैं ए प्रकाशक ग्रहे, ए प्रकाशक ग्रहे, ये ग्रहे होते हैं, ये ग्रहे क्या होते हैं, कि ये ग्रहे अच्छे नहीं होते हैं, और कुंडली के जिस भाव में बैठते हैं, उस भाव की हानी करते हैं, दूसरी चीज ये, कि इनको निकालने का तरीका है, वो कैसे निकालते है को निकालने का तरीका है क्योंकि आपने देखा कि यहां पर इस भाव के आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं पांचे भाव के कुंड़ी में आपने देखा लेकिन आपको मालूम चला कि यार इस भाव में तो अप्रकाशक ग्रह बैठा हुआ है या लगन के साथ या लगनेश के साथ कहीं एप्रकाशक ग्रह तो नहीं बैठा हुआ है तो मैं आपको बताता हूँ कि एप्रकाशक ग्रह कौन कौन से होते हैं और उमें कैसे निकाला जाता है सबसे पहले एक एप्रकाशक ग्रह है जिसका नाम है धूम धूम निकालने के लिए सबसे जो तरीका होता है इसका जैसे मैंने आपको यहांगे जाता की कुंडली दिखाई है जो की सुबह चार बच के 56 मिनट पे 25 सब्टूबर 1999 को पैदा हुआ है गाज़ेबाद में यह उसी कुंडली है कन्या लगन की और इसमें सूर्य तुला राशी में बैठे हैं 7 डिग्री 49 मिनट के यह इनका डिग्री 49 मिनट का लॉंगिचूड है सूर्य का अब सूर्य की वैल्यू में अगर हम जोडते हैं 4 साइन पास 13 डिग्री 20 मिनट 4 साइन पास मिन्स के 4 राशिया चल चुकी है 5 वी राशी है 13 डिग्री 20 मिनट का लॉंगिचूड इसका हो गया अगर हम सूर्य की लॉंगिचूड में यह वाला लॉंगिचूड जोड देते हैं तो उससे हमको मिलता है धूम जैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ अब देखें सूर्य की वैल्यू अगर हम दिखना चाहें कि सूर्य की वैल्यू इस खुड़ी के हिसाब से क्या बनती है सूर्य 6 राशी पार कर चुका है 7 राशी में बैठा हुआ है इसलिए इसको लिखेंगे 6 साइन पास 6 साइन हमने लिखा है कि 6 साइन निगल चुके है 7 राशी में है 7 डिगरी 49 मिनट्स इसका लॉंगिटूड है वो हमने इसमें लिख लिख लिया और इसमें हम लोगों को एड़ करना है 4 साइन पास 13 degree 20 minutes यह हमको इसमें add करना है तो इसको इसमें plus कर देंगे तो यह हो जाएगा 10 sign pass 20 degree 69 minutes और 60 minute का 1 degree होता है तो this will become 10 sign pass 21 degree 19 minute यह इसकी value आ जाएगी इसका मतलब हमारा जो धूम एप्रकाशक ग्रह है वो कहां बेटा है 10 sign चल चूके है 11 r심 बेटा हुआ यानि हमारा धूम नहां बेटा हुआ है ठीक हे तो यह हमें से मालूम चला इससे हमें एक चीज तो मालूम चली कि धूम अगर हमारा लगन में होता या लगन के स्वामी के साथ होता लगन हमारा क्या है कन्या है या तो लगन में बैठा होता धूम या लगन के स्वामी कौन हुए बुद्ध इनके साथ होता तो इस भाव की ये जरूर हानी करते और इस से इस वाले में चीज में हमेशा इंसान को अगनी से बहर रहता है अगर धूम लगन में बैठ जाए या ल लगन में धूम बैटा हो या जिनके लगन के साथ लगनेश के साथ धूम बैटा हो तो ये तो रहा धूम निकालने का तरीका तो धूम की वैल्यू हम लोग लिख लेते हैं यहां पे 10 डिग्री 21 मिनट्स 9 डिग्री 9 मिनट्स यह हमारा आ गया अब इसमें दूसरा यह तो अब हमारा दूसरा ग्रह निकलता है व्यती पात उसको बोलते हैं व्यती पात सेकंड एप्रकाश ग्रह जो हमारा है व्यती पात व्यती पात क्या होता है उसको निकालने के लिए जो ये वैल्यू धूम की आई है ये जो धूम की वैल्यू है इसको 12 साइन में से माइनस क दिगरी 19 मिनिट्स और यह वैल्यों माइनस करनी होगी दोंगी तो हमें व्यक्ति पात मिलेगा अब इसको कैसे माइनस करें देखिए यह 12 साइन पास है 12 साइन का पास मतलब यह है कि 12 राशी चल चुके तो मतलब यह इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 11 साइन पास 30 डिगरी इसको ल 11 Sine 30 degree यह कर दें तो ङौन सो लिसकते हैं 11 Sine 29 degree 59 60 60 minutes 60 minutes का 1 degree हो गया तो 30 degree हो गया 30 degree का 1. sign हो गया तो 20 define pass हो गया तो हमने इसी 12 sign pass को इसमें लिख दिया अब इसमें से यह धूम की value minus करेंगे 10S 21 degree 19 minutes यह इसमें से minus करेंगे तो आप देखेंगे कि 60 में से अगर आप 19 घटाते हैं तो यह आपका 41 minutes आ गया 29 में से 21 घटाते हैं तो यह 8 degree आ गया और 11 sign pass में 10 sign pass घटाते हैं तो आपका 1 sign pass आ गया यानि आपका जो व्यतिपात है उसकी value आई 1 sign pass 8 degree 41 minutes यानि 1 sign pass कौन सा हुआ? सेकंड राशी में यानि व्यतिपात आपका यहां पहुंच गया इस भाव में यह व्यतिपात है तो शुक्र मनाए कि यहां भी व्यतिपात आपका लगन में या लगनेश के स्वामी के साथ नहीं अदर्वाइस ऐसे में हमेशा जो सींग वाले जानवर हैं उनसे भै बना रहता है जिनकी कुंडली में व्यतिपात लगन में बैठा हो या लगन के स्वामी के साथ हो तो यह हमने व्यतिपात निकाल लिया अब इसी व्यतिपात से हम आगे निकालेंगे परिवेश शक्द रहे है परिवेश परिवेश कैसे निकालते हैं परिवेश निकालने का तरीका ये होता है कि हमारी वैल्यू है one sign pass 8 degree 41 minutes ये हमारी वैल्यू है व्यतिपात की तो इसके लिए हम क्या करेंगे इसमें जोडेंगे 6 sign पास अगर जोडते हैं इसके अंदर इसमें अगर 6 sign जोडते हैं तो ये परिवेश की value बन जाती है अब 6 sign इसमें अगर जोड़ें तो 1s और 6s हो गया 7s 7s 8 degree 41 minutes तो इसका मतलब हुआ कि जो परिवेश है वो आपका 7 sign चल चुका है यानि कि आठी राशी में है यहाँ परिवेश है और उसकी value है 8 degree 41 minutes तो आप यहाँ भी समझ गये कि इस कुंड़ी में भी जातक को बहुत safeguard बल गया क्योंकि इस कुंड़ी में भी परिवेश ना तो लगन में आया है ना ही लगनेश के स्वामी के साथ आया है otherwise इस case में पानी से बहुत डर रहता है और पानी के काम से और पानी में ऐसी कोई जो बड़े-बड़े sports हैं उनसे इनसान को जातक को बचना चाहिए अगर किसी इकुंड़ी में परिवेश लगन में है या लगनेश के साथ बैठा हुआ है इसके बाद दूसरा ग्रह हम लोग निकालते हैं जो important ग्रह है उसका नाम है इंद्रचाप चोथा ग्रह हमारा एप्रकाशक ग्रह उसको इंद्रचाप बोलते है इंद्रचाप निकालने के लिए क्या होता है जो परिवेश की value होती है उसको 12 sign में से minus कर देते हैं 12 sign में से परिवेश की value को minus करते है 12 sign minus परिवेश तो इसको minus करने के लिए परिवेश की value हमारे निकले हुई है 7 sign by something इसको minus करने के लिए क्या हम 12 sign को ऐसा लिख सकते हैं 12 sign को हम लिख सकते हैं 11 sign pass 29 degree 59 60 minutes यह हम इस value को लिख सकते हैं अगर देखें तो 60 minute का 1 degree हो गया तो यह 30 degree बन गया 30 degree का 1 sign होता है तो यह 12 sign बन गया यानि 12 sign को हम इस तरीके से लिख सकते हैं तो 12 sign को हमने इस तरीके से लिख दिया अब इसमिए सब minus करना है minus करना है परिवेश की value तो 7 sign pass 8 degree 41 minutes यह हम इसमें मगर माइनस करते हैं तो देखिए यहां पर बचे 19 minute आपके यह हो गया 21 degree और यह हो गया 4 sign pass 11 में से साथ गये 4 बचे यानि आपके जो value आई है 4 sign pass 4 sign pass means कि 5 ही नमबर राशी में यहां यहां आपका इंदर चाप हो गया यह इंदर चाप यहां बैठा हुआ है यहां भी जातक को safeguard मिल गया ना तो यहां इंदर चाप लगन में है ना ही लगनेश में है तो देखिए कितना safeguard मिलता जा रहा है तो यह चेक करना बहुत आवश्यक होता है और जहां इंदर चाप अगर लगन में हो या लगनेश में हो तो ऐसे जातक को जो mining वाले काम होते हैं जहां खुदा ही चलती है बहुत बड़ी बड़ी उनसे बचना चाहिए उनसे तोड़ा safeguard लेना चाहिए तो यहां पे इंदर चाप इनके इधर वालिस में आ गया अब पांचवा एक अप्रकाश्यक ग्रह और है जिसको हम बोलते हैं उपकेटू तो इंदर चाप की value हमारी आ गई अब आएगा हमारा उपकेटू यह बहुत important है उपकेटू यह ऐसा है कि पांचव है आप यह समझिए कि यह जहां बैठेगा इसका लगन से या लगने से लिना देना नहीं है मतलब कहीं भी बैठे यह चाहे लगन में बैठे चाहे फस्ट हाउस में बैठे जिस भाव में बैठेगा उस भाव की यह हानी करेगा यह उपकेटू ही वह होती है जिसलिए अगर ये इंदर्चाप की value आई है इंदर्चाप हमारा कितना था 4 sign pass 21 degree 19 minute ये हमारा इंदर्चाप था इस value में हम लोग add करेंगे 16 degree 40 minute 16 degree 40 minute इसमें आपको add करना है 16 degree 40 minutes ये सिर्फ आपको इसमें add करना है तो कितना हो गया 40 minutes में ये जोड़ा तो this will become 59 minutes ये हो गया 37 degree और ये हो गया 4 sign pass 37 degree को हम change करतेंगे क्यों एक sign ये होता है 30 degree के बराबर होता है तो ये हम 30 degree यहां चले गए तो ये हमारा हो गया 5 sign pass यह 7 degree रहे गए और 59 minutes यानि उपकेतू कहां पर आया 5 sign pass 5 sign pass means छटी राशी में यहां ये देखिए यहां पर ये जातक को safeguard नहीं हुआ चुकि यहां पर ये उपकेतू आ गया इधर problematic है पहले भाव में मतलब ये जातक के ग्यान को या जो भी स्वास्त है उसको थोड़ा problem create करेगा क्योंकि उपकेतू इनके लगन भाव में आ गया है जबकि लगन भाव देखने से बहुत अच्छा लगता है कि बुद्ध है बुद्ध अपनी मूलत्रिकोन राशी में है उच्च की राशी में बैठा हुआ है तो लगन यहां पर बहुत ही strong माना जाता है और लेकिन प्राबलम यह होती है कि अब यहां पर उपकेतू आ गया तो जबकिन भाव के हमें बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने चाहिए थे शायद उतने अच्छे रिजल्ट हम लोगों को अब इसमें ना पिल पाए तो उपकेतू होने से यह उपकेतू आया इसके अंदर अब उपकेतू से हम इसका फिर वो भी निकाल लेते हैं तो उपकेतू भी वैल्यू हमारी आ गई 5 साइन पास 7 डिग्री 59 मिनिट्स की हमारी यह सी वैल्यू हो जाती है और इसमें अगर हम एक साइन पास जोड़ दें प्लस वन साइन पास कर दें प्लस साइन पास वन साइन पास कर देते हैं तो यह हमारी लॉट के 5 साइन पास रही होगा 6 साइन पास 7 डिग्री 59 मिनिट्स तो हमारी यह लॉट के सूर्य पस्ट आ जाता है हमारा यह हमारा सूर्य की डिग्री थी सेवन डिगरी सूर्य की डिगरी थी हमारी है दस मिनट का शैर कहीं कैल्कुलेशन में प्रब्लम हो गई है otherwise ये सेवन डिगरी 49 मिनट सी आता सेवन डिगरी 49 मिनट सूर्य की वैल्यो अगई और सिक्स साइन पास है यानिके तुला राशी में तो देखिए हम जहां से चले थे सूर्य से वापिस उसी सूर्य के सपस्पे हम लोट आये हैं लेकिन उस दौरान हमने पांचों ग्रह का ये देख दिया है कि कौन-कौन सा ग्रह कहां पे प्रकाशक ग्रह बैठा हुआ है और उसके बैठने से अगर लगन ये लगने से बैठता है तो क्या हानी होती है उकेतु तो ऐसा प्रकाशक ग्रह है जो कहीं भी बैठे किसी भाव बैठे तो उस भाव की हानी करता है तो आशा करता हूँ ये प्रकाशक ग्रह के बारे में है जो यह लेक्च्शर था आपको समझ माया होगा और नहीं समझ माया हो तो कभी भी कमेंट्स लिखे आप मुझे से पूछ सकते हैं मैं आपको जरूर शेर करूँ गा मेरे देवे मुबाइल नमर पर आप मुझे फोन भी कर सकते हैं कहें कोई जरासी भी आपको दिक्कत आती है मस इतना आप से कहूंगा कि प्लीज से सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो देट मेरे मोटिवेशन बढा रहे है और मैं लेनी चीजार को शेयर करता हूँ धन्यवाद, थैंक जैश्री किष्णा